दोस्तों नमस्ते, Jayant gold dust detector Mumbai. Metal detecting के बारे में बहुत सारे वीडियो है अपने, ठीक है। सब्सक्राइब करना तो ही कॉल करना, ठीक है। आज एक फ़ोन आया था आ, मेरे ख्याल से एक कर्नाटक बीजापुर से। उन्होंने मुझे पूछा, उन्होंने उनको ठीक है भरोसा था उनको, अच्छी बात है, अगर कमेंट भी कर देंगे देखेंगे तो। उन्होंने मुझे पूछा कि हमारा एक फ्रेंड है, उनके घर में कुछ नीचे आवाज़ आता है तो कौन सा मशीन लेना चाहिए। मैं बोला आवाज़ आता है तो उसको बुलाना चाहिए ना, अगर कहीं से आवाज़ आता है तो उसको बुला लो। तो आवाज़ आता है तो इसके लिए नीचे कुछ हो सकता है क्या? तो देखो मैं साइंटिफिकली काम करता हूँ, मुझे झूठ बोल के अपना माल बेचना नहीं है और मुझे उतना टाइम भी नहीं है, और टाइम भी होगा तो मैं नहीं करूँगा, ठीक है। अब इसमें कैसा है, वो बोलते हैं नीचे कुछ है और कोई बोला घूमता है बिरमता है इधर उधर जाता है, तो किसी कंपनी से कॉन्ट्रैक्ट करके नीचे कोई गाड़ी वाड़ी बिठाया है क्या इधर उधर घूमने का है तो, ठीक है। वो वापस वही बात पुराने वाले ख्यालों की बात जो है कि इसने बोला उसने बोला है। देखो अगर इतना अगर आसान होता ना तो पुराने ज़माने में ना तो ये इतनी सब खून मारा मारी मारा काटी होती नहीं थी, ठीक है। इतना आसान नहीं सब ये, ठीक है। और हम साइंटिफिकली काम करते हैं, ठीक है। ऐसी चीज़ें होती है करोड़ों में लाखों में एक आध चीज़ होती है जिसको साइंस के तौर पर भी हम परख नहीं सकते, मतलब वो बहुत बड़ा हायर साइंस उसको समझा जाएगा, लेकिन वो हम साइंटिफिकली प्रूव मतलब बता नहीं सकते, समझा नहीं सकते। तो ये बातें होती है, ठीक है। तो अभी इसको अभी इन्होंने बोला कि ऐसा है और मेरे को मालूम है, बोलता है इधर जगह है, तो मैं बोला खोद लो, जगह मालूम है तो खोद लो, हमको क्यों कॉल करते हो आप, आपको अगर मालूम है तो क्यों आपका नुकसान कर रहे हो। नहीं बोले फिर वो मशीन से, अरे भाई अगर आपको जगह मालूम है तो आपको खोद लेना चाहिए ना, तो फिर हमको मशीन रहेंगी तो बताएंगी फिर ऐसा कैसा क्या हिसाब क्या। अरे भाई साहब वो आदमी है या मशीन है, आदमी झूठ बोलेगा मशीन झूठ नहीं बोलेगी, तो कितना फीट पे बताएगी कैसा। तो फिर वही बात, एक बार उसको वापस समझो, ठीक है ना। अभी जो अभी ए जी के जी वाले लोग हैं उसको वापस वापस दिमाग में डालो, मशीन कहीं भी लेने से पहले ये दिमाग में डालो कि नीचे जो ज़मीन में जो ऑब्जेक्ट रखा है, जो भी चीज़ रखी है, वो कौन सा मटेरियल है। जैसे हम घर में इलेक्ट्रिसिटी के लिए क्या करते हैं, कॉपर यूज़ करते हैं, ठीक है ना। उससे अगर नीचे वाला कोई भी एलिमेंट यूज़ करेंगे तो उसको लो कंडक्टिव होगा, तो उसके कारण उसका उसके उतने दूर तक जाकर आने में उसको मशीन को परेशानी होती, जो कॉपर में सिल्वर में नहीं होती। अगर सिल्वर होगा तो भी आप समझो कि अगर नॉर्मल भी मशीन लोगे तो बहुत ज़ोरदार चिल्लाएगी। हाँ, अगर जो सबसे जो आपको जो ज़्यादा इंटरेस्ट जिस चीज़ में है वो अगर ज़्यादा क्वांटिटी में होगा और वो अगर किसी बर्तन में होगा तो आपके ज़्यादा आसार बढ़ जाते हैं उसको मिलने के। सिर्फ प्योरिटी में होगा तो आपको वैसी मशीन लेनी पड़ेगी, क्योंकि वहाँ तक पहुँचना, देखो तकदीर भी तो किस काम करती है ना दोस्तों, तकदीर का भी कुछ मतलब है ना। अगर इतनी ज़ोरदार तकदीर होती ना तो आप अमीर के घर में पैदा होते थे जहाँ सोने के चम्मच में खाते थे। अब यहाँ अपने को सोने का चम्मच तो हमने बचपन से कितने लोगों ने तो देखा भी नहीं है, और उसमें ये सोचते हैं कि हम अगर पच्चीस हज़ार की मशीन लेंगे और हमारे दस फीट तक काम करके हमको काम हो जाएगा, तो ये फिर मतलब वही है कि आपकी तकदीर फिर धोखा दे रही है आपको, ठीक है ना। एक तो बे, बे मतलब ख़राब तकदीर के कारण यहाँ पे पैदा हो गए कि भाई साला सब मेहनत करके <laughs> सॉरी गलती से साला निकल गया, थोड़ा Mumbai वाला लैंग्वेज है मेरा।
तो ऐसा होता है ना कि तकदीर भी काम करनी है और दिमाग भी सही सही काम करता है तो आदमी मशीन लेता है, ठीक है ना। अब ये तो मैं मेरा धंधा करने के लिए भी बोल रहा हूँ ना कि आपको तो आपका मशीन बेचना है, इसके लिए आप बोल रहे हो। अरे भाई साहब, तो आप सोचो ना, मैंने तो बोल दिया ये भी बात। तो आप सोचो, समझो, ठीक से विचार करो और फिर इसमें आओ। कर्जा वर्जा मत करो, इसीलिए तो बोलता हूँ भाई तकदीर पर थोड़ा तो छोड़ो, ठीक है ना। एक तो आपके पुरखों ने कुछ आपके लिए रखा होगा उपकार करने के लिए, एक तो आपके पास पैसा है मशीन खरीदने के लिए और आपके घर में रखा होगा तकदीर, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ जब काम करेगी ना तब परसेंटेज बढ़ते हैं। और जितना खैरात बांटोगे उतनी तकदीर अच्छी, लेकिन घर में कर्जा करके खैरात नहीं बांटना है अपने को। जो भी आमदनी होती, जो भी इनकम होती, उसमें से एक पाँच टका दस टका जकात, जिसको मुस्लिम लोग बोलते हैं जकात, हमारे हिंदुओं में बोलते हैं उसको दान, ये बहुत ज़रूरी है। लेकिन वो कर्जा लेके दान मत करो और कर्जा लेके घी भी मत पियो, क्योंकि दिमाग जितना ठंडा रहेगा उतने आप डिसीजन अच्छे लोगे और जितने डिसीजन अच्छे होंगे उतना रिजल्ट अच्छा होगा, ठीक है। तो सोच समझ के काम करना, सोच समझ के मशीन लेना, स्टार्टिंग में ज़्यादा महंगा मत जाना, लेकिन अगर परफेक्ट मालूम है तो आप बड़े में जा सकते हो, ठीक है। वो भी बड़े में कितना लाख सवा लाख रुपए तक जा सकते हो, नहीं तो नॉर्मली आदमी को खेलना चाहिए चालीस से साठ हज़ार रुपये तक, जिसको कन्फर्म एकदम मिडिल क्लास फैमिली से अच्छा पेमेंट है उसके पास में तो। नहीं तो जो लोअर वाले हैं वो पंद्रह से पच्चीस हज़ार तक तकदीर को टटोलते रहो, अगर कहीं पे होगा कुछ तो मिल जाएगा। नेकी बड़ा इसमें कारण है दोस्तों। तो ऐसे ही वीडियो अभी आते रहेंगे क्लेरिफिकेशन के, कैसे कैसे क्या क्या होता है। बाय।